vindhya की बेटियाँ इन दिनों अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपने क्षेत्र का नाम रोशन कर रही हैं। विंध्य क्षेत्र के shahdol की pooja vastrakar ने भी भारतीय cricket टीम में रहते हुए पाकिस्तान की महिला गेंदबाजों के छक्के छुड़ा दिए और शानदार प्रदर्शन कर क्षेत्र को गौरवान्वित कर दिया है। दरअसल पूजा ने पाकिस्तान के खिलाफ खेले गए मुकाबले में उनसठ गेंदों में सड़सठ रन की ताबड़तोड़ पारी खेली, जिसमें उन्होंने आठ चौके जड़े। इसी पारी के लिए उन्हें प्लेयर ऑफ the match चुना गया। shahdol की pooja vastrakar ने कमाल कर दिया और वर्ल्ड कप के अपने पहले ही match में प्लेयर ऑफ the match बनकर इतिहास बना दिया। मौजूदा वर्ल्ड कप में भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ अपना पहला मुकाबला खेला, जो हाई वोल्टेज match था, जहाँ भारतीय टीम ने शानदार प्रदर्शन किया और 107 रन से बड़ी जीत हासिल की। पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय महिला टीम की ओर से pooja vastrakar को भले ही गेंदबाजी करने का मौका नहीं मिला, लेकिन उन्होंने बल्लेबाजी में ही ऐसा कमाल कर दिखाया कि अब उन्हें हर कोई जानने लगा है। पूजा वर्ल्ड कप के पहले अपने पहले ही मुकाबले के बाद स्टार बन चुकी हैं। पाकिस्तान के खिलाफ खेले गए मुकाबले में pooja vastrakar ने उनसठ गेंदों में सड़सठ रन की ताबड़तोड़ पारी खेली, जिसमें उन्होंने आठ चौके जड़े। इसी पारी के लिए उन्हें प्लेयर ऑफ the match चुना गया। shahdol में रहने वाले pooja vastrakar के स्वजनों में खुशी का माहौल है। इन लोगों ने पूजा का पूरा match देखा। पूजा की बहन निशा वस्त्रकार से जब बात की गई तो उन्होंने कहा कि मुझे बहुत खुशी हुई कि जब मेरी बहन न्यूजीलैंड में अपने बल्ले से रन बटोर रही थी। पूजा के पिता बंधन राम वस्त्रकार भी टीवी के सामने बैठकर अपनी बेटी का match देख रहे थे। जब कमेंट्री सुन रहे थे और उनकी बेटी पूजा का नाम उनके कानों में जा रहा था तो उनके खुशी से आँसू झलक रहे थे। वहीं pooja vastrakar के cricket करियर की बात की जाए तो pooja vastrakar ने दो टेस्ट match खेले हैं, जिसमें उन्होंने सैंतीस रन अब तक बनाए हैं, तो वहीं गेंदबाजी में पाँच विकेट हासिल किए। वनडे match की बात करें तो चौदह वनडे match अब तक खेल चुकी हैं, जिसमें उन्होंने दो सौ सत्तावन रन बनाए और छह विकेट लिए हैं। तो वहीं टी ट्वेंटी match की बात करें तो चौबीस टी ट्वेंटी match में उन्होंने एक सौ सत्तावन रन बनाए और 19 विकेट अब तक हासिल कर चुकी हैं।
खुशी हो रही है।
कि shahdol ज़िले के लिए तो बहुत बड़ी गौरव की बात है और देश के लिए भी। उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ अच्छे परफॉर्मेंस किया और पारी को संभाला। अगर वो नहीं होती तो शायद हम अभी जैसे लोग बधाई दे रहे हैं तो शायद ही देते, बट अच्छा खेली, हम चाहते हैं आगे भी अच्छा खेले और देश और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर और देश का मान बढ़ाए।
आपको लगता है जब भारत पाकिस्तान match होता है तो पूरे वर्ल्ड में कहीं ना कहीं लोग काफ़ी वो उत्साहित हो जाते हैं और आक्रामक मतलब लगते कब मतलब ये match को देखने के लिए, उसके बारे में क्या सोचती हैं?
जी जी। भा, भारत पाकिस्तान का match चाहे वुमेन्स का हो चाहे मेंस का हो, सभी वेट करते हैं कि कब इनका match हो और कब लाइव match देखे जाए, और सभी चाहते हैं कि india ही जीते और अच्छा परफॉर्मेंस करे और आगे भी ऐसे करते रहें।
आपकी बहन को आज world man of the match खिताब से नवाजा गया है, शायद पहली बार है, बहुत match खेली है और आज पहली बार को कैसा लग रहा है आपको?
जी यस। जी जी हाँ, फर्स्ट टाइम है इसको। हमको तो बहुत खुशी हो रही है, हमारी फैमिली को भी बहुत खुशी हो रही है, हमारी मतलब मोहल्ले वालों को भी खुशी हो रही है, देश को भी खुशी हो रही है। फ़ोन में बधाई दी जा रही है, घर में भी आ रहे हैं आसपास के लोग बधाई दे रहे हैं कि अच्छा खेली है और आगे भी खेलते रहे, हमारी दुआएं हैं, आशीर्वाद है। अच्छा लगा हम लोग को।
आज जैसा कि आपने देखा match में pooja vastrakar ने बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया। उन्होंने अपनी बैटिंग के को, को भी एक बैटिंग का भी दिखाया, बॉलिंग अभी तक बॉलिंग थी उनके और एज अ बॉलर वो टीम में एंट्री हुई थी, बट उनकी बैटिंग भी इतनी अच्छी थी कि उन्होंने विश्व कप जैसे इवेंट में पाकिस्तान जैसी अच्छी टीम के साथ match खेलते हुए भारत के लिए match बचाया भी और मैन ऑफ द match भी रही आज के match में। तो shahdol ज़िले के लिए, shahdol के खिलाड़ियों के लिए, संभागीय cricket संघ, मध्य प्रदेश cricket संघ के लिए काफ़ी खुशी की बात है और बहुत हर्ष का विषय भी है ये कि उन्होंने इस तरह का परफॉर्मेंस किया और आगे भी टूर्नामेंट में इस तरह का परफॉर्मेंस उनसे जारी रखने की उम्मीद भी है। मुझे भी उम्मीद है, हमारे हमारे के जो यहाँ के मेंबर्स हैं उनको भी उम्मीद है और cricket से जुड़े हुए लोगों में काफ़ी खुशी व्याप्त है और उनसे और भी उम्मीद की जाती है कि जिस तरीके से उन्होंने बैटिंग में एक अच्छा एक प्लेटफॉर्म दिया है, एक अच्छा प्रदर्शन किया है, तो बॉलिंग में इसी तरह का भी प्रदर्शन जारी रहेगा।
जो और महिलाएं हैं और जो अभी नई नई जो छात्राएं उभर रही हैं, क्योंकि महिला cricket कहीं ना कहीं अब कद बढ़ते जा रहा धीरे धीरे, और क्या संदेश देना चाहते हैं आप लोगों को?
देखिए, महिला cricket तो मुझे लगता है बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, हर स्टेट की टीम भी तैयार हो गई है। अभी तो हमारे यहाँ पहले ऐसा होता था कि डिवीज़न लेवल पे टीमें नहीं बनती थी, लेकिन अब सारे डिवीज़न्स की टीम बनने लगी हैं अंडर 16 से ही। तो गर्ल्स के लिए भी cricket में काफ़ी इस तरह के जो इवेंट हो रहे हैं तो उनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकते हैं। और ज़रूरी नहीं कि आप एज अ क्रिकेटर वहाँ पे जुड़ें, cricket से जुड़े हुए जो चीज़ें हैं उनसे भी जुड़ सकते हैं। जैसे आप cricket खेलते हैं, एक टाइम के बाद अगर गर्ल्स के पास कुछ ऑप्शन नहीं है तो वो अपने कोचिंग का एक करियर देख सकते हैं, ट्रेनर का एक करियर देख सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं कि shahdol में भी एक ट्रेनर है तो वो फीमेल ही है। तो इस तरह के बहुत सारे ऑप्शन हैं cricket के साथ खेलने के साथ में।